हेलो बच्चों, नेक्स्ट टॉपिक करते हैं Plane mirror. Plane mirror देखो क्या होते हैं, जो हमारे घर के अंदर जो मिरर है जिसके अंदर हम अपना फेस देखते हैं, तो वो क्या है, वो Plane mirror है। उसकी जो एक साइड होती है उस पर क्या होता है, पॉलिश की हुई होती है और उसके ऊपर पेंट किया हुआ होता है। क्लियर है। और जो दूसरी साइड है वो जो रिफ्लेक्टिंग साइड होती है उसकी साइड से हम क्या देखते हैं, अपना फेस देखते हैं। ओके, तो ये देखो ये जो जो साइड होती है इसकी ये बिल्कुल ब्राइट होती है, चमकीली होती है। और जो ये पीछे वाली साइड है यहाँ पे हम पेंट कर देते हैं सिल्वर या एल्यूमिनियम से और उसके ऊपर पॉलिश कर देते हैं, फिर पेंट कर देते हैं। तो इस वजह से ये क्या बन जाता है, Plane mirror. अब देखो Plane mirror के अंदर हम क्या देखते हैं कि इसके अंदर जो इमेज फॉर्म्ड होती है वो हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट इमेज फॉर्म्ड होती है। वर्चुअल इरेक्ट मीन्स क्या है, देखो हमारे जो वर्चुअल मीन्स क्या होती है, जो मिरर के अंदर इमेज बनती है। हमारी जो इमेज बनती है शीशे के अंदर हम देखते हैं कि वो उसके अंदर ही तो दिखाई देती है, उसके पीछे दिखाई देती है, तो उसको हम बोलते हैं वर्चुअल। और सीधी इमेज बनती है, हम सीधे खड़े होते हैं तो हमारी इमेज भी सीधी दिखाई देती है, तो वो होती है वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज। ठीक है, एक होती है real inverted image. Real inverted means जो ऑब्जेक्ट की साइड पे ही बनती है, तो वो होती है हमारी रियल और इन्वर्टेड इमेज। तो ये जैसे आपने 10th क्लास में भी पढ़े हुए हैं, हमने ये कन्वेक्स मिरर, कनकेव मिरर, ये चीज़ें पढ़ी हुई हैं। तो उसमें हम केस करते थे कि जो इमेज फॉर्म्ड होती है कि वो ऑब्जेक्ट की साइड कब बनती है, मिरर के अंदर कब बनती है, तो उसमें हमने ये पढ़ा हुआ है रियल इन्वर्टेड और वर्चुअल एंड इरेक्ट। तो क्लियर है ये चीज़, तो क्लियर होगी आपको। और देखो इसके अंदर जो इमेज फॉर्म्ड होती है वो लेटरली इन्वर्टेड होती है, लेटरली इन्वर्टेड यानी लेटरली इन्वर्टेड मीन्स क्या होता है, जो लेफ्ट साइड होगी हमारी वो हमें वो राइट बन जाती है उसके अंदर, जो राइट साइड होगी उसके अंदर हमारी लेफ्ट बन जाती है, लेकिन हमें वहाँ पे पता नहीं चलता। तो हमें पता कैसे चलेगा, जैसे हमने जैसे एम्बुलेंस देखी हुई है, ठीक है, सभी ने देखी हुई है एम्बुलेंस, तो, तो उसके ऊपर जो एम्बुलेंस लिखा रहता है वो उल्टा लिखा जाता है, ठीक है, ताकि जो साइड में जो व्हीकल्स होते हैं ना उनको उसका जो साइड मिरर होता है उसके अंदर तो वो सीधा दिखाई देगा, ठीक है। सभी ने देखा हुआ है ना, अपनी कॉपी रख के देखा होगा कभी मिरर में, तो हमारे जो अक्षर लिखे हुए होते हैं वो उल्टे दिखाई देते हैं। तो अगर हम उल्टे लिख के उसके अंदर देखेंगे तो वो सीधा दिखाई देगा। क्लियर है। जैसे कोई भी लेटर हम लिख लेते हैं, अब जैसे ये लेटर है के, के लेटर हमने लिख दिया और यहाँ पे हमारा मिरर रखा हुआ है, ठीक है, ये इसकी रिफ्लेक्टिंग साइड है, तो वो हमें ऐसे उल्टा दिखाई देगा, ठीक है, ओके। तो देखो इसकी जो लेफ्ट साइड है वो यहाँ पे राइट बन गई और जो इसकी राइट है ये इसकी लेफ्ट बन गई है, ठीक है। तो इस तरह से उल्टा दिखाई देता है, इसलिए जो एम्बुलेंस है उसके ऊपर उल्टा लिख देते हैं ताकि उसको तो जाने की जल्दी होती है, तो साइड वाले जो व्हीकल है उसको जल्दी से रास्ता दे दे, इस वजह से जो है वो उल्टा लिखा जाता है। क्लियर है ये चीज़।
अब देखो बात करते हैं, अगर हमारे पास दो Plane mirror हैं और उनको हम किसी एंगल पे रख दे तो कितनी नंबर ऑफ इमेजेस हमारी फॉर्म्ड होगी। जैसे किसी मंदिर में आपने देखा होगा दो मिरर के बीच में कोई भी वहाँ पे तस्वीर होती है कोई भी भगवान की, तो साइड में जो मिरर्स हैं उनमें हमें उसमें बहुत सारी इमेज दिखाई देती हैं। तो वो कैसे पता चलता है कि कितनी इमेज बनेगी, तो उसके लिए देखो सपोज हमारे पास दो मिरर हैं, इस तरह से हमारे पास दो मिरर हैं और ये इनकी रिफ्लेक्टिंग साइड है। Suppose this is mirror M one and this is mirror M two, और ये दोनों हमने थीटा एंगल के ऊपर रखा हुआ है और बीच में यहाँ पे हमने कोई भी ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। क्लियर है, यहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट रख दिया, तो इस ऑब्जेक्ट की जो इमेज है वो कितनी इमेज बनेगी, तो number of images is equal to N equal to three sixty by theta. Clear है, तो इससे हम डिसाइड करते हैं कि कितनी इमेज बनेगी। सपोज हमारे पास जो एंगल दिया हुआ है, जैसे सपोज एंगल हमारे दे रखा है सिक्सटी डिग्री, ठीक है, तो एन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा थ्री सिक्सटी बाई सिक्सटी, कितना आ जाएगा ये सिक्स आ जाएगा। ठीक है, तो हमारा जो आंसर है ये सिक्स क्या है, इवन है। तो अगर इवन है तो हम क्या करेंगे, तो जो हमारी एन की वैल्यू होगी वो होगी six minus one is equal to five, यानी अगर हमारा जो आंसर है वो इवन आए तो उसमें से हमें वन को माइनस करना है, तो जो नंबर ऑफ इमेजेस हमारी बनेगी इसके अंदर फाइव बनेगी। अब सपोज हमें जो थीटा है वो दे रखा है, हमें कुछ और दे रखा है थीटा, क्लियर है, जैसे हमें दे दिया फोर्टी, ठीक है, फोर्टी दे दिया थीटा, तो नंबर ऑफ इमेजेस हमारी हो जाएंगी थ्री सिक्सटी बाई फोर्टी, ठीक है, कितना आ गया नाइन आ गया। अब नाइन तो हमारा ओड है, तो अगर ओड आंसर आए तो हमें एज इट इज़ ही रखना है, वन माइनस नहीं करना है, तो हमारी नंबर ऑफ इमेजेस इस केस में होगी नाइन। और अगर हमारा इवन आंसर आता है तो इसमें से वन को माइनस करके हमारा जो नंबर ऑफ इमेजेस आएंगी वो आएंगी हमारी फाइव। क्लियर है ये चीज़। अब देखो एक केस और हो सकता है, अगर हमारे पास जो ये दोनों मिरर है इस तरह से रखे हों, दोनों पैरेलल रखे हुए हों मिरर, तो पैरेलल होंगे और यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्ट है, ठीक। तो अब इसके अंदर एंगल कितना है, कितना है बताओ, जीरो है इसके अंदर एंगल, ठीक है। तो number of image is equal to three sixty upon zero. अब समथिंग अपॉन जीरो क्या होता है, इनफाइनाइट होता है, ठीक। तो यानी नंबर ऑफ इमेजेस कितनी बनेंगी, इनफाइनाइट इमेजेस हमारी बनेंगी, ठीक है। क्लियर है ये, ओके। और देखो एक और बात है इसके अंदर, अब मिरर से हम जितनी दूर खड़े होते हैं उतनी ही दूर हमारी इमेज बनती है, यानी image formed is at the same distance. जितना दूर पर्सन खड़ा होगा मिरर से, Plane mirror से, उतनी ही दूर मिरर के अंदर उसकी इमेज दिखाई देगी, ठीक है। तो ये चीज़ें थी Plane mirror के बारे में, ठीक है, ओके। इसका प्रैक्टिस कर लेना, ओके।